उत्तराखंड में बीते 24 घंटे में 21 नए कोरोना संक्रमित मिले और वहीं किसी मरीज की मौत नहीं हुई और शनिवार को 26 मरीजों को ठीक होने के बाद घर भेजा गया और सक्रिय मरीजों की संख्या एक सौ इक्यावन हो गई। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी बुलेटिन के अनुसार शनिवार को पाँच जिलों में कोरोना संक्रमित मरीज मिले और देहरादून में सबसे ज्यादा पंद्रह, अल्मोड़ा और हरिद्वार में दो दो और पौड़ी और पिथौरागढ़ जिले में एक एक संक्रमित मिले। और प्रदेश में अब तक कोरोना के कुल संक्रमितों की संख्या तीन लाख चौवालीस हजार चार सौ बयालीस हो गई है और इनमें से तीन लाख तीस हजार सात सौ तीन लोग ठीक हो चुके हैं। प्रदेश में कोरोना के चलते अब तक कुल सात हजार चार सौ ग्यारह लोगों की जान जा चुकी है और राज्य की रिकवरी दर छियानवे प्रतिशत और संक्रमण दर शून्य दशमलव सोलह प्रतिशत दर्ज की गई है। पहले रंगधारी फिर नशा कारोबार से पूरे प्रदेश में चर्चा में आया अल्मोड़ा जिला कारागार एक बार फिर सुर्खियों में है और एसटीएफ और पुलिस की दो कार्रवाई के बाद अब तीसरी बार जेल प्रशासन की कार्रवाई में भी जेल में mobile phone, SIM card, data cable और मोबाइल कवर बरामद हुए और जेल प्रशासन की तहरीर पर जिला पुलिस ने आजीवन कारावास की सजा काट रहे एक कैदी के साथ ही एक अन्य कैदी के खिलाफ केस भी दर्ज किया है। फिलहाल जेल प्रशासन इस बात की जांच कर रहा है कि कैदी इस बार किस धंधे के लिए मोबाइल का इस्तेमाल कर रहे थे। अल्मोड़ा जिला जेल में बंद कैदियों द्वारा जेल के अंदर से ही रंगधारी मांगने जाने की सूचना पर एसटीएफ और पुलिस ने चार अक्टूबर को जेल में छापा मारा था और इसमें टीम को तीन मोबाइल, चार सिम कार्ड और डेढ़ लाख की नकदी बरामद हुई थी। और पूरे मामले में हत्यारोपी कलीम और उसका साथी महिपाल को मुख्य आरोपी बनाया गया था और उस वक्त प्रभारी जेलर और चार बंदी रक्षकों के खिलाफ निलंबन की कार्रवाई भी हुई थी। और इसके बाद 24 नवंबर को एसटीएफ और पुलिस ने फिर एक बार जेल में छापा मारा और उस वक्त भी यहां से मोबाइल और सिम कार्ड बरामद हुए थे। और अब तीसरी बार 9 दिसंबर को जेल प्रशासन ने ही जेल में छापा मारा और इस कार्रवाई में जेल प्रशासन को दो कैदियों से तीन मोबाइल फोन, दस सिम कार्ड, दस डाटा केबल और दो मोबाइल कवर बरामद हुए। और प्रभारी अधीक्षक जिला कारागार जयंत पंगती ने इस संबंध में जिला पुलिस को तहरीर सौंपी है, जिसके आधार पर पुलिस ने कैदी महिपाल निवासी बस्ती ऋषिकेश उत्तराखंड और सलीम भोजीपुरा यूपी के खिलाफ कैदी अधिनियम के तहत मुकदमा दर्ज। आईटीबीपी में कार्यरत एक जवान के खिलाफ वहीं तैनात महिला कांस्टेबल ने दुष्कर्म का आरोप लगाया और एसएसपी के निर्देश पर शहर कोतवाली में नामजद मुकदमा दर्ज किया गया और पुलिस ने पीड़िता का मेडिकल कराकर आरोपी की गिरफ्तारी के लिए टीम का गठन भी कर दिया और आरोपी अभी फरार बताया जा रहा है और पुलिस उसके हर संभव ठिकानों पर उसे तलाश रही है। और शहर कोतवाल गिरीश चंद्र शर्मा ने बताया कि आईटीबीपी एकेडमी के कॉम्बैट विंग में कार्यरत सिपाही मोहन सिंह दानू के खिलाफ आईटीबीपी की ही एक महिला कांस्टेबल ने दुष्कर्म का आरोप लगाया और शिकायत के अनुसार दुष्कर्म की घटना 5 दिसंबर को हुई है और इसकी सूचना वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक और पुलिस उप महानिरीक्षक के पास भी पहुँचे और उन्होंने शहर कोतवाली पुलिस को तत्काल आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज के आदेश भी दिए और इस पर दुष्कर्म की धाराओं में मामला दर्ज कर आरोपी की गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीम बनाई गई और दूसरी ओर पीड़िता का मेडिकल भी कराया गया और पुलिस अभी मेडिकल रिपोर्ट का इंतजार भी कर रही है और इसकी जांच कैंट थाने की महिला उप निरीक्षक पिंकी पवार को सौंपी गई है, क्योंकि मामला आईटीबीपी अकेडमी से जुड़ा है और इसलिए आईटीबीपी प्रशासन से संपर्क किया जा रहा है और इस संबंध में आईटीबीपी अकेडमी के कॉम्बैट विंग के अधिकारियों का पक्ष लेने की कोशिश भी की गई, लेकिन उनसे संपर्क नहीं हो सका है।